जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका BA Semester Wala में। दोस्तों एक मिनट मेरी बात रुक करके सुन लीजिए, फिर स्किप करके देख सकते हैं। देखिए इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे ba 3rd year 6th semester exam 2024-25 में पॉलिटिकल साइंस है और इसका Paper-2 है, ठीक है। 6th semester political science paper-2। देखिए फिफ्थ सेमेस्टर में साथियों जो आपका एग्जाम हुआ था, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस का, इसका प्रश्न का जो लेवल था वो अलग था, ठीक है। बाकी जो सब्जेक्ट होते हैं काफ़ी आसान प्रश्न आते थे, लेकिन जो पॉलिटिकल साइंस है इसका जो प्रश्न का लेवल है हार्ड था, ठीक है। तो ध्यान में उसी को अकॉर्डिंग, ठीक है, फिफ्थ सेमेस्टर के अकॉर्डिंग सिक्स सेमेस्टर की तैयारी कराई जाएगी, इसी प्रश्नों को लेवल को ध्यान में रखते हुए, ठीक है। क्या होता था, कुछ प्रश्न ऐसे होते थे जो यूसीजी नेट से प्रश्न पूछता था, ठीक है, यूपीएससी से जो आपके एग्जाम होते हैं यूपीएससी, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस से, उसमें से भी प्रश्न आपके पूछे थे यूपीएससी में से, से इस यूपीएससी जो एग्ज़ाम होता है उसमें से भी आपके प्रश्न पूछे थे, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। तो यूसीजी नेट और यूपीएससी को ध्यान में रखते हुए सिक्स सेमेस्टर की पॉलिटिकल साइंस की क्लास कराई जाएगी, ठीक है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, देखिए आपकी जिम्मेदारी भी है इस क्लास को शेयर करने की। जब आप अभी प्रश्न देखेंगे, प्रश्न का लेवल, तब आपको समझ में आएगा कि सिर्फ स-, सिक्स सेमेस्टर में प्रश्न किस तरह से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे सिक्स सेमेस्टर में ज़रा भी लापरवाही मत करिएगा, नहीं तो बैक लग जाएगा पॉलिटिकल साइंस में, ठीक है। तो बहुत ही ध्यानपूर्वक तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। तो बने रहिएगा हमारे साथ। देखिए इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि देखिए ये जो क्लास है अभी जब आप प्रश्न देखेंगे तो इस प्रश्न का जो लेवल है बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। Paper-2 है सिक्स सेमेस्टर का, पेपर का नाम क्या है ये भी जानना जरूरी है, International Relations and Politics, ठीक है, ये आपके पेपर का नाम है, अंतर्राष्ट्रीय संबंध और राजनीति। देखिए इसमें और भी कुछ मैं आपको बता देता हूँ। देखिए Paper-2 का क्लास 1 है और Paper-2 का यूनिट भी 1 है। यूनिट 1 से आने वाले टॉप 50 एमसीक्यूएस विथ नोट्स, ठीक है, नोट्स के साथ मैं पढ़ाता हूँ। फिफ्थ सेमेस्टर में भी मैंने काफ़ी अच्छी तरीके से पढ़ाया था, जो मैं नोट्स पढ़ाता हूँ उससे कई सारे प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं, ठीक है। और देखिए जिनका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, अ, आंसर होंगे कॉलेज में, वो भी इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। जिनका ऑब्जेक्टिव होगा उनके लिए तो मोस्ट है, ठीक है, उनके लिए और अच्छी क्लास है। और जिनका सब्जेक्टिव है उनके लिए भी बहुत बढ़िया क्लास है। अभी आप देखेंगे प्रश्न तो आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें पहला प्रश्न क्या है साथियों आपका। देखिए पहला प्रश्न आपका इसमें पूछा है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के प्रमुख तत्व हैं राष्ट्रीय हित, विवाद, शक्ति एवं सहयोग या सभी। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के जो प्रमुख तत्व होते हैं साथियों, राष्ट्रीय हित, विवाद और शक्ति एवं सहयोग, ये तीनों होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं भैया क्या है। देखिए अगला प्रश्न है आपका, परिभाषा से, ठीक है, परिभाषा से संवैधानिक सरकार का अर्थ है। संवैधानिक सरकार का अर्थ क्या होता है साथियों? तो सीमित सरकार होता है, ठीक है। संवैधानिक सरकार का अर्थ क्या होता है? सीमित सरकार। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं आपका क्या भैया, संवैधानिक सरकार का आशय क्या है? संवैधानिक सरकार का आशय क्या होता है भैया? कोई सरकार जो संविधान की सीमाओं से परिबद्ध हो वो संवैधानिक सरकार कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न आपका देखते हैं। देखिए इसमें नोट्स भी है, ठीक है, ध्यान से पढ़ेंगे नोट्स को। चलिए चौथा प्रश्न है आपका, संवैधानिक सरकार का अर्थ है। संवैधानिक सरकार का अर्थ क्या होता है भैया? तो संविधान की शर्तों के अनुसार सरकार, कानून के अनुसार सरकार और लोकतांत्रिक सरकार, ठीक है, ये तीनों होता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। चलिए अब नोट्स की बारी है, ध्यान से देखेंगे नोट्स को साथियों, जिनका सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है वो भी ध्यान से देखेंगे, ठीक है। देखिए संवैधानिक सरकार से अभिप्राय एक ऐसी लोकतांत्रिक सरकार से होता है जो संविधान की शर्तों एवं कानून के अनुसार अनुसार शासन व्यवस्था का संचालन करे, ठीक है। संवैधानिक सरकार में सर्वोच्च शक्तियां संविधान या कानून में निहित होती हैं, ठीक है साथियों। लोकतांत्रिक देशों में सभी राजनीतिक शक्तियां नागरिकों द्वारा चुनी गई संवैधानिक सरकार के पास होती हैं, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा साथियों। देखिए अगर समझ में नहीं आएगा तो आप वीडियो को रोक करके आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है। और देखिए एक बात और, PDF इसका जरूर डाउनलोड कर लीजिए आप, ठीक है। PDF कैसे मिलेगा सर? Telegram Group का लिंक दिया गया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है, उसमें जाएंगे, वहाँ पर ऐड हो जाइएगा, ठीक है। वहाँ पे मैं आपको ग्रुप में ऐड करूँगा, ठीक है। वहाँ से आपको कैसे मिलेगा, वीडियो को ठीक नीचे, ठीक है, वीडियो के ठीक नीचे PDF उपलब्ध होता है। जैसे क्या होता है कि मान लीजिए यदि आप यह क्लास पाँच महीने, छः महीने, एक साल, दो साल बाद देख रहे हैं तो भी क्या करेंगे आप, इसको खोजना पड़ता है, ठीक है। तो वीडियो के ठीक नीचे इसीलिए मैं PDF डाल देता हूँ, आप यहाँ से आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए पांचवा प्रश्न देखते हैं साथियों आपका क्या है, निम्नलिखित में से नव यथार्थवाद के सिद्धांत का अग्रणी कौन है? देखिए ध्यान से पढ़िएगा प्रश्न, क्या पूछा है, नव यथार्थवाद के सिद्धांत का अग्रणी कौन है? बताइए भैया। केनेथ वाल्टज हैं, बताइए, मार्गेथाउ हैं, बैरी बैजुआन है या फिर रास प्रेबिस है। इनका नाम थोड़ा गलत हो गया है, ठीक है, अभी मैं आगे आपको बता देता हूँ अच्छे से इनका नाम क्या है। चलिए इसमें बताइए नव यथार्थवाद के सिद्धांत के अग्रणी कौन है भैया? तो केनेथ वाल्टज है। कौन है भैया? केनेथ वाल्टज। चलिए नोट्स को बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का सिद्धांत नव यथार्थवाद या संरचनात्मक यथार्थवाद केनेथ वाल्टज ने 1979 यानी उन्नीस में अपनी किताब थ्योरी ऑफ International Politics में पेश किया था। नव यथार्थवाद अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का एक सिद्धांत है। यह सिद्धांत कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में शक्ति सबसे अहम कारक है। ठीक है, अच्छा, आपके एग्जाम में ये पूछेगा कि थ्योरी ऑफ International Politics पुस्तक के लेखक कौन है, तो याद रखिएगा भैया केनेथ वाल्टज। कौन? केनेथ वाल्टज। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, छठवां प्रश्न देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान देंगे। निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय संबंध के नव यथार्थवादी सिद्धांत से संबंधित केंद्रीय विषय नहीं है? देखिए यहाँ निगेटिव प्रश्न पूछा है और निगेटिव प्रश्न लगभग लगभग 40% आपके एग्जाम में पूछता है, इस बात को भी याद रखेंगे। ठीक है, तो नव यथार्थवादी सिद्धांत से संबंधित केंद्रीय विषय नहीं है, तो इसे हमें पूरा पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो कर्ता अराजकता परिवेश में प्रतिक्रिया करते हैं, क्या यह नव यथार्थवादी सिद्धांत से संबंधित केंद्रीय विषय है कि नहीं है, बताइए। ये नहीं है, ठीक है, बिल्कुल सही है, ये नहीं है। ठीक है, कर्ता के व्यवहार का मुख्य निर्धारक संरचना है, बिल्कुल नहीं है। ठीक है, राज्य सतत एकाधिकार पूंजीवाद की प्रक्रिया में क्रियाशील होते हैं, बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। ठीक है, छठवें का नव यथार्थवादी सिद्धांत कौन संबंधित नहीं है भैया, तो सतत राज्य सतत एकाधिकार पूंजीवाद की प्रक्रिया क्रियाशील होते हैं, यह आपका केंद्रीय विषय नहीं है नव यथार्थवाद का। ठीक है, बाकी देखिए आपका जो पहला है ऑप्शन नंबर एक, कर्ता अराजकता परिवेश में प्रतिकृति प्रतिक्रिया करते हैं, ये भी है। कर्ता के व्यवहार का मुख्य निर्धारक संरचना है, ये भी है, और ये भी याद रखिएगा। कर्ताओं में अविश्वास और भय होना सुरक्षा दुविधा की समस्या उत्पन्न करते हैं, ये भी नव यथार्थवादी का सिद्धांत है। ठीक है, कौन सा नहीं है, तो राज्य सतत एकाधिकार पूंजी पूंजीवाद की प्रक्रिया में क्रियाशील होते हैं। ठीक है, नव यथार्थवाद सिद्धांत का एक केंद्रीय विषय नहीं है, ध्यान रखेंगे। नेगेटिव प्रश्न में लगभग लगभग दोस्तों 50% स्टूडेंट फंस जाते हैं, तो ध्यानपूर्वक पढ़िएगा नेगेटिव प्रश्न को। ठीक है, चलिए सातवां प्रश्न है आपका, वर्तमान में भारत में कितने दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई? तो छः। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए आठवां प्रश्न देखेंगे भैया, क्या है आपका, संरचनात्मक यथार्थवाद के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? ठीक है, यहाँ भी निगेटिव प्रश्न आपका पूछा है, तो ध्यान रखेंगे संरचनात्मक यथार्थवाद के बारे में कौन सा कथन नहीं सही है। ठीक है, तो यह अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को अराजकतावादी मानता है, यह सही है। ठीक है, यह संरचना पर बल देता है न कि व्यवस्था पर, ये भी आपका करेक्ट है। राज्य की शक्ति के उन्मूलन की बात करता है, बिल्कुल गलत है, यानी ये आपका कथन सही नहीं है, ठीक है। संरचनात्मक यथार्थवाद के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो राज्य की शक्ति के उन्मूलन की बात करता है, यह कथन सही नहीं है। बाकी ये तीनों सही है, इसे भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, अच्छा इसमें नोट्स बहुत ध्यानपूर्वक देखेंगे दोस्तों। देखिए, संरचनात्मक यथार्थवाद के बारे में ये बातें सही नहीं है, मैंने यहाँ तीन पॉइंट्स लिखवाए हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। संरचनात्मक यथार्थवाद में विदेश नीति निर्माण के लिए कोई जगह नहीं है। संरचनात्मक यथार्थवाद के संस्थापक केनेथ वाल्टज ने अपने विश्लेषण में तर्कसंगत अभिनेता धारणा को शामिल नहीं किया है। संरचनात्मक यथार्थवाद मानवता है कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था अराजकता, अराजक है, ठीक है। ये सभी क्या है, संरचनात्मक यथार्थवाद के बारे में ये बातें बिल्कुल करेक्ट नहीं है, ठीक है। इसे भी ध्यान रखेंगे, ये आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। देखिए प्रश्न नंबर नौ आपका इसमें पूछा है साथियों, निम्नलिखित अवधारणाओं का कालक्रम के अनुसार सही क्रम बताइए। चार ऑप्शन दिया है आपका और पूछ रहा है सही क्रम इसका क्या होगा। देखिए 120% मेरी गारंटी है दोस्तों, फिफ्थ सेमेस्टर में आपके इसी टाइप के प्रश्न पूछे जा रहे थे। सिक्स सेमेस्टर में भी ज़्यादातर क्वेश्चन आपके इसी टाइप के पूछे जाएंगे, ध्यान रखेंगे, ठीक है। आसान नहीं होगा प्रश्न, ध्यान रखेंगे इस बात को सिक्स सेमेस्टर में, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा, यही प्रश्न भी पूछा जा सकता है और इसी टाइप के प्रश्न भी पूछे जाएंगे, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। देखिए इसका सही क्रम आपको बताना है भैया, निम्नलिखित अवधारणाओं का काल क्रम के अनुसार सही क्रम बताइए। तो सबसे पहले देखिए इसमें यथार्थवाद आपका पहले नंबर पर है, ठीक है। यहाँ पर बगल में हम लोग लिखते चलेंगे। उसके बाद साथियों आपका इसमें उत्तर संरचनावाद है, ठीक है। क्या है, उत्तर संरचनावाद, ठीक है। कालक्रम के अनुसार सबसे पहले यथार्थवाद है आपका, उसके बाद उत्तर संरचनावाद है आपका, उसके बाद उत्तर आधुनिकतावाद है, इस बात को याद रखेंगे, ठीक है। ए डी सी हो गया हमारा, लास्ट बचा है विखंडनवाद, लास्ट में आपका विखंडनवाद आता है, इस, इस बात को भी याद रखेंगे, ठीक है। याद रखिएगा दोस्तों, ये प्रश्न पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, ध्यान रखिएगा इस बात को, सही है। ये कालक्रम के अनुसार मैंने आपका रख दिया है, ए डी सी और बी, यथार्थवाद, उत्तर संरचनावाद, उसके बाद उत्तर आधुनिकतावाद आता है, उसके बाद विखंडनवाद, ठीक है। ए डी सी बी देखेंगे हमारा कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। ए डी सी बी मैंने लगाया था आपका, यहाँ पर कौन सा है, ए आपका यहाँ से शुरू हुआ है, यानी A D C B option number तीन आपका इसमें करेक्ट है, ठीक है। अच्छा, मैंने यहाँ नोट्स भी लिखा है, ध्यान से पढ़िएगा नोट्स को।
देखिए पहले आता है आपका यथार्थवाद, उसके बाद उत्तर संरचनावाद, उसके बाद आएगा उत्तर आधुनिकतावाद, उसके बाद विखंडनवाद, ठीक है। अच्छा, विखंडनवाद के प्रवर्तक कौन है भैया? जैक देरिका देरिदा है। देखिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये नोट्स है, आपसे पूछेगा एग्जाम में कि विखंडनवाद के प्रवर्तक कौन है, तो जैक देरिया, ठीक है। पूछेगा आपसे कि उत्तर आधुनिकतावाद के प्रवर्तक कौन है, तो फ्रांकोइस ल्योतार, ठीक है। उत्तर संरचनावाद के आपके प्रवर्तक कौन है? रोलां बर्थ, ठीक है। यथार्थवाद के आपके प्रवर्तक कौन है? तो जॉर्ज लुकाच, ठीक है। ये सभी याद रखिएगा, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। PDF आप डाउनलोड कर लीजिएगा, पढ़ते रहिएगा, और हाँ क्लास को कम से कम दो तीन बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए दसवां प्रश्न है साथियों, आदर्शवादी सिद्धांत के समर्थक राष्ट्रीय हित प्राप्त करने के लिए किस पर बल देते हैं? शक्ति पर बल देते हैं और संघर्ष पर बल देते हैं, दोनों आपका करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। पूछा क्या है? आदर्शवादी सिद्धांत के समर्थक राष्ट्रीय हित प्राप्त करने पर शक्ति पर बल देते हैं और संघर्ष पर, ठीक है, दोनों पर देते हैं, याद रखिएगा। चलिए ग्यारहवां प्रश्न क्या है भैया? ग्यारहवां प्रश्न आ गया, ध्यान देंगे। आदर्शवादी सिद्धांत का प्रमुख लक्ष्य क्या है बताइए? शांतिपूर्ण सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय शक्ति, नैतिकता की प्राप्ति या फिर उपरोक्त सभी। ध्यान रखेंगे जो उपरोक्त सभी वाले क्वेश्चन होते हैं लगभग लगभग 80% स्टूडेंट उपरोक्त सभी वाले पर लगा देते हैं, ध्यान रखेंगे सभी सही नहीं होता है, ठीक है। तो आदर्शवादी सिद्धांत का जो प्रमुख लक्ष्य है भैया अंतर्राष्ट्रीय शांति है, ठीक है। क्या है? अंतर्राष्ट्रीय शांति। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या है। प्रश्न नंबर बारह है आपका, निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से सुमेलित है बताइए। सही ढंग से सुमेलित कौन है भैया? आतंकवाद के विरुद्ध युद्ध संयुक्त राज्य अमेरिका करता है, क्या यह सही है कि गलत है बताइए? क्या यह सही है कि गलत है? बिल्कुल सही है, ठीक है। समुद्री रेशम मार्ग भारत, क्या यह सही है या फिर गलत है? गलत है आपका, ठीक है। विक्टर यांगोविच ये यूक्रेन, ठीक है, ये आपका करेक्ट है। नियंत्रण रेखा चीन के पास, ये गलत है आपका, ठीक है। यानी आपका ए और सी आपका करेक्ट है, ठीक है। चलिए देखेंगे हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा। नीचे दिए गए विकल्पों में उपयुक्त उत्तर का चयन कीजिए। तो हमारा ए और सी करेक्ट था, तो दूसरा वाला आपका करेक्ट है, ए और सी दोनों, ठीक है। चलिए ध्यान रखेंगे। प्रश्न नंबर तेरह है आपका साथियों, यूएनओ ने वर्ष में संकल्प उनहत्तर बटा एक सौ इकतीस के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस घोषित किया। वेरी वेरी 120 परसेंट गारंटी ये प्रश्न आ सकता है, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। तो 2014 में यूएनओ ने वर्ष में संकल्प उनहत्तर बटा एक सौ इकतीस के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का घोषित किया 2014। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है।
प्रश्न नंबर चौदह साथियों आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? बताइए, आपको सही सुमेलित बताना है इसमें साथियों, ठीक है। तो clash of civilisation S S S Huntington, क्या यह सही है कि नहीं सही है बताइए। तो बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। Clash of civilisation S Huntington से संबंधित है, ठीक है। क्लासिकल थियरी ये इनकी पुस्तक नहीं है भैया, ठीक है, ये गलत है आपका। सी वाला दिया है आपका द एंड ऑफ हिस्ट्री, तो एफ फुकुयामा, ये आपका करेक्ट है, ठीक है। और चौथा है आपका ग्रीन पॉलिटिकल थियरी, ये भी आपका गलत है। यानी आपका साथियों clash of civilisation S Huntington से संबंधित बुक्स है, ये भी करेक्ट है। और the end of history F Fukuyama से संबंधित है, ठीक है। ये दोनों करेक्ट है आपका, ए और सी, बाकी ये दोनों गलत है, इस पॉइंट को याद रखिएगा, ठीक है। तो हमें उत्तर देना है हमारा ए और सी करेक्ट था, देखेंगे कौन सा है, तीसरा है, ठीक है, ए और सी हमारा करेक्ट है। चलिए भैया अगला देखते हैं आपका क्या है। और साथियों आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है, इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। बहुत उम्मीद है आपसे ज़रूर शेयर करेंगे आप, टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर, ट्विटर पर ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। एक ही शेयर करिएगा लेकिन ज़रूर करिएगा, ठीक है। मैं बहुत मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए दोस्तों, एक दिन मुझे लग जाता है पूरा क्वेश्चन सेटअप करने में, ठीक है, ताकि आपका एक भी क्वेश्चन इधर उधर ना जाने पाए, ठीक है। चलिए पंद्रहवां प्रश्न देखेंगे आपका क्या है। यह किसका कथन है कि यदि अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का दायरा पिछले कुछ वर्षों में बढ़ गया है तो राजनीति विज्ञान की तो सीमा रेखाएं ही मिट सी गई हैं। यह किसका कथन है भैया? तो आर एन रोजक्रेंस का। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर सोलह देखेंगे क्या है भैया आपका। 26 जनवरी 1950 को भारत की वास्तविक संवैधानिक स्थिति क्या थी? तो क्या थी भैया? तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य, ठीक है। 26 जनवरी 1950 को भारत की वास्तविक संवैधानिक स्थिति क्या थी? तो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, याद रखिएगा। चलिए नोट्स के माध्यम से मैं आपको समझा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। देखिए भारत के संविधान ने 26 जनवरी 1950 को प्रभावी होने पर भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 और भारत सरकार अधिनियम 1935 को निरस्त कर दिया, ठीक है। भारत ब्रिटिश क्राउन का प्रभुत्व समाप्त हो गया और एक संवैधानिक या फिर संविधान के साथ एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया, ठीक है, लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया हमारा देश, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखेंगे।
चलिए प्रश्न नंबर सत्रह देखेंगे भैया, क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? शीत युद्ध द्विध्रुवी से संबंधित है, बताइए, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। बर्लिन संकट 1955 में हुआ था, बताइए, यह 1955 में नहीं दोस्तों, 1961 में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था बर्लिन संकट? 1961 में, तो ये आपका सही सुमेलित नहीं है। क्यूबा मिसाइल संकट उन्नीस सौ बासठ में हुआ था, क्या यह सही है या फिर गलत है? बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। क्यूबा मिसाइल संकट उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। अच्छा, मार्शल योजना जापान के द्वारा लाया गया था, यह गलत है आपका, ठीक है। मार्शल योजना अमेरिका के द्वारा लाया गया था, ठीक है। तो हमारा कौन सा सही है भैया? तो हमारा ए सही है, ठीक है। और कौन सा सही है? सत्रह का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट आपका सही है, ठीक है। बाकी ये दोनों आपका गलत है, ए और सी सही है। चलिए ए और सी हमारा सही है भैया। ए और सी देखेंगे कहाँ पर है, तो तीसरे नंबर पर ए और सी है हमारा, ठीक है। ए और सी हमारा करेक्ट है। चलिए अगला देखते हैं भैया। अच्छा, इसमें मैं नोट्स पढ़ा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा, मैं नोट्स को भूल गया। देखिए बर्लिन संकट 1961 में हुई थी, और ये भी ध्यान रखिएगा शीत युद्ध के दौरान कुछ ऐसे संकट आए जिनसे कुछ यहाँ पर दिए गए हैं। कौन कौन से शीत युद्ध से संकट आए थे भैया? देखिए सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लिखने में भी हेल्प होगा आपके, ऑब्जेक्टिव टाइप निगेटिव प्रश्न में भी आपके पूछता है, ठीक है। चलिए तो शीत युद्ध के समय संकट जो थे, बर्लिन संकट था, कोरिया संकट था, सोवियत रूस द्वारा आणविक परीक्षण था, सैनिक संगठन था, ठीक है। पांचवा था हिंद चीन की समस्या, यू टू विमान कांड था, क्यूबा मिसाइल संकट था, ठीक है। अच्छा, क्यूबा मिसाइल संकट के बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ डिटेल में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यूबा मिसाइल संकट अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में संयुक्त राज्य अमेरिका और सोवियत संघ के बीच तेरह दिनों तक चला टकराव था। यह संकट क्यूबा में सोवियत परमाणु सशस्त्र मिसाइलों की तैनाती की खोज से उत्पन्न हुआ था, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। चलिए मार्शल योजना देखिए आपके एग्जाम में आएगा लिखने के लिए, जो सब्जेक्टिव टाइप होंगे कि मार्शल योजना पर पचास शब्दों में लिख लिखने के लिए आता है, ठीक है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न में शॉर्ट आंसर में, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। और आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में भी देखिए मार्शल योजना से संबंधित प्रश्न पूछा था, तो ध्यान देंगे, ठीक है। देखिए मार्शल योजना भैया जो था वो आधिकारिक तौर पर यूरोपीय पुनर्प्राप्ति कार्यक्रम, ठीक है, यूरोपियन रिकवरी प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। यह उन्नीस से लेकर के उन्नीस सौ इक्यावन के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा यूरोप के लिए एक सहायता कार्यक्रम था। ठीक है, इस योजना की वकालत अमेरिकी विदेशी सचिव जॉर्ज सी मार्शल ने की थी। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछेगा कि जो मार्शल योजना थी इसको कौन चला रहा था या फिर इसके अध्यक्ष कौन थे। ठीक है, तो याद रखिएगा, या फिर इसके सचिव कौन थे, तो जॉर्ज सी मार्शल थे। कौन थे भैया? जॉर्ज सी मार्शल। ठीक है, चार वर्ष तक चला था, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इक्यावन में अमेरिका ने यूरोपीय देशों को 12 बिलियन डॉलर की सहायता दी। आपके एग्जाम में पूछेगा, ठीक है, कि अमेरिकी जो अमेरिका है वह यूरोपीय देशों को कितने बिलियन डॉलर की सहायता करी थी उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इक्यावन के बीच में, तो 12 बिलियन। ठीक है, याद रखेंगे। मार्शल योजना ने यूरोपीय औद्योगिकरण का पुनरुत्थान किया और क्षेत्र में व्यापक निवेश लाया। यह अमेरिकी वस्तुओं के लिए बाजार स्थापित करके अमेरिकी अर्थव्यवस्था के लिए एक ए, मतलब एक भी एक क्या था, ये उत्प्रेरक का काम कर रहा था। ठीक है, चलिए अगला देखेंगे भैया क्या है आपका प्रश्न नंबर 18 है आपका, ध्यान देंगे। निम्नलिखित अधिकारों संबंधित अभिसमयों को कालानुक्रम अनुसार व्यवस्थित करना है। बहुत ही शानदार प्रश्न है आपका। ठीक है, चार प्रश्न यहाँ पर चार ऑप्शन दिया है आपको और इसका सही कालानुक्रम पूछ रहा है। ठीक है, यानी सबसे पहले कौन सी घटना हुई थी। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे सबसे पहले मानवाधिकार की सार्वभौमिक उद्घोषणा हुई थी। ठीक है भैया, यहाँ पर लिखते चलेंगे, सबसे पहले मानवाधिकार की सार्वभौमिक उद्घोषणा, उसके बाद क्या हुई भैया, नागरिक और राजनीतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय प्रसंविदा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ये हो गया आपका। उसके बाद क्या हुआ था भैया, डी हो गया, ए हो गया। उसके बाद क्या हुआ था, तो मानव अधिकारों पर अमेरिकी अभिसमय। ठीक है, उसके बाद आपका क्या हुआ था, महिलाओं के खिलाफ भेदभाव के सभी स्वरूपों के अपनयन पर अधिसमय। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपका। तो डी ए सी बी यही आपका करेक्ट आंसर है, यही कालानुक्रम है आपका, यानी सही आ, सही लाइन में रखा गया है। ठीक है, इस पॉइंट को याद रखिएगा। डी ए सी बी देखेंगे कौन सा हमारा सही होगा भैया, डी ए सी बी, तो यहाँ से शुरू हुआ है हमारा डी ए सी बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर उन्नीस देखेंगे क्या है, निम्नलिखित को यथार्थवादी सिद्धांत का जनक कहा जाता है, बताइए। मार्गे मार्गेंथाउ को देखिए, इनका जो नाम है यहाँ पर गलत हो गया। ठीक है, उसके लिए मैं सॉरी बोलता हूँ। ठीक है, मार्गेथाउ का नाम यहाँ पर थोड़ा गलत हो गया है।
आप लोग थोड़ा मैनेज करिएगा। चलिए, यथार्थवादी सिद्धांत के जनक किसको कहा जाता है भैया? मार्गेथाउ, थाम्पन, राइनेल्ड, नैबूर या फिर सैम सुमैन को। तो यहाँ पर साथियों जो करेक्ट आंसर होगा आपका मार्गेनथाउ होगा, ठीक है। मार्गेनथाउ इनका नाम है, ध्यान रखेंगे। यथार्थवादी सिद्धांत का जनक कौन है? मार्गेनथाउ। लगभग लगभग नब्बे परसेंट मेरी गारंटी है यह प्रश्न छपेगा, ठीक है, सिक्स सेमेस्टर में। ध्यान रखेंगे, पॉलिटि political science का यथार्थवादी सिद्धांत में जो जनक थे वो पूछा जाएगा, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर बीस देखेंगे भैया, क्या है आपका? मार्गेनथाउ रचना, ठीक है, पुस्तक निम्न में से कौन सी है? यानी इन चारों में से, इन चारों जो ये चार आपके ऑप्शन दिए हैं ये बुक्स के नाम है और ये पूछ रहा है इनमें से कौन सी मार्गेनथाउ की रचना है, आपको बतानी है भैया। तो पॉलिटिक्स अमंग नेशनल ये क्या है? मार्गेनथाउ की पुस्तक है। ये पुस्तक का पूरा नाम नहीं है, थोड़ा सा नाम है, अभी मैं आपको पूरा नाम इसका बता देता हूँ, ठीक है। और मार्गेनथाउ ने जितने पुस्तक लिखे हैं मैं सब बता दूंगा आपको, क्योंकि देखिए ज़रूरी नहीं है कि केवल आपका पॉलिटिक्स अमंग नेशनल ही दे, ठीक है। दूसरी पुस्तक के बारे में पूछ लेगा तो आप कहेंगे सर आधा अधूरा पढ़ा कर चले गए हैं, कोई दिक्कत नहीं भाई, जब तक मैं हूँ टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। अभी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए इक्कीस नंबर आगे मैं आपको बता दूंगा, ध्यान रखेंगे। देखिए इक्कीस नंबर प्रश्न है आपका, मार्गेनथाउ के छह नियमों में कौन सा नियम शामिल है? तो राजनीति और मानव प्रकृति, राष्ट्रीय हित की प्रधानता और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की स्वायत्तता। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। ये सभी छह नियमों के अंतर्गत आते हैं। अच्छा सर, छह नियम दिए हैं मार्गेनथाउ ने, तो सभी बता दीजिए। बिल्कुल बताएंगे, जितने भी दिए हैं मार्गेनथाउ ने आपके छह नियम, छवों को बता देंगे। आपके एग्जाम में लिखने के लिए आएगा सब्जेक्टिव टाइम में मार्गेनथाउ के छह नियमों की व्याख्या कीजिए। अति लघु उत्तरी प्रश्न में पूछ सकता है, दीर्घ उत्तरी में भी पूछ सकता है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए ध्यान देंगे यहाँ पर, हंस मर्गेनथाउ के छह नियम निम्नलिखित है। कौन कौन से भैया? पहला नियम है इनका, राजनीति पर प्रभाव डालने वाले सभी नियमों की जड़ मानव प्रकृति में होती है, ठीक है। दूसरा नियम था इनका, राष्ट्रीय हितों को शक्ति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। तीसरा नियम था, राष्ट्रीय हित का कोई निश्चित अर्थ नहीं होता है, ठीक है। विवेक राजनीति का उच्चतम मूल्य होता है, ये भी ध्यान रखेंगे। और इनका पांचवा नियम क्या था? राष्ट्र के नैतिकता और सार्वभौमिक नैतिकता में अंतर। छठवां इनका था राजनीतिक क्षेत्र की स्वायत्तता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपका क्या है अब प्रश्न नंबर बाईस है साथियों आपका, निम्नलिखित में से कौन हंस मॉर्गेंथाउ द्वारा लिखित पुस्तक का पूर्ण शीर्षक है? देखिए यहाँ पर पूछ लिया ना, वहाँ पर आधा आपका दिया था, ठीक है, पुस्तक का नाम जो था वो आधा था, यहाँ पर आपका पूरा पूछा है तो मैंने आपको आधा पढ़ाया है ऊपर, ठीक है। पॉलिटिक्स अमंग नेशंस, ये इनकी आधा पुस्तक का नाम है, पूरा पुस्तक है इनका the struggle for power and peace, ठीक है। Politics among nations the struggle for power and peace, इनकी जो लिखित पुस्तक जो इनकी पूर्ण है, ठीक है। यहाँ पर क्या पूछा है, पूर्ण शीर्षक, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे इनका पूर्ण शीर्षक, पूर्ण शीर्षक मतलब जो पुस्तक का नाम है पूरा है ये, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। अच्छा यहाँ पर मैं बताऊंगा आपको, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। देखिए मार्गेंथाउ आमतौर पर द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के युद्ध के सबसे प्रमुख यथार्थवादियों में से एक माना जाता है मार्गेंथाउ को, इसीलिए वो इम्पोर्टेंट है मार्गेंथाउ, ध्यान रखेंगे, ठीक है। मार्गेंथाउ की रचनाएं कौन कौन सी है भैया, तो scientific man versus power politics, ये 1946 में लिखी गई थी या प्रकाशित हुई थी, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। Politics among nations the struggle for power and peace, ये 1948 में हुई थी, ठीक है। तीसरी पुस्तक है इनकी in defence of the nation national इंटरने इंटर इंटरेस्ट, सॉरी, ठीक है, in defence of the national interest, ये उन्नीस सौ इक्यावन में लिखी गई थी, इस बात को याद रखेंगे, या उन्नीस सौ इक्यावन में ये प्रकाशित हुई थी, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। और ये तीनों पुस्तक अच्छे से याद कर लीजिएगा, चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए। पुस्तक मॉर्गेंथाउ से पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी, ठीक है, याद रखिएगा। मॉर्गेंथाउ से, मॉर्गेंथाउ का जो पुस्तक है पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ ये प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तेईसवां प्रश्न आपका भैया, ट्वेंटी ईयर्स क्राइसिस पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो यह पुस्तक ई एच कैर के द्वारा लिखी गई है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। देखिए ई एच कैर को, सॉरी ई एच कैर की twenty years crisis international relations एक क्लासिकल कार्य है, ठीक है, International Relations में एक क्लासिकल कार्य है इनकी पुस्तक ट्वेंटी इयर्स क्राइसिस, ठीक है। यह पुस्तक द्वितीय विश्व युद्ध की 1939 में प्रकाशित हुआ था, यानी जो द्वितीय विश्व युद्ध था उन्नीस सौ उनतालीस में यह पुस्तक प्रकाशित हुई थी। कौन? ट्वेंटी इयर्स क्राइसिस। पुस्तक के लेखक कौन है भैया? पुस्तक के लेखक कौन है? ई एच कैर। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे आपका क्या है।
प्रश्न नंबर चौबीस है भैया आपका, निम्नलिखित कथा किसने कहा बताइए, या फिर निम्नलिखित यहाँ पर कथन होना चाहिए, ठीक है, सॉरी, निम्नलिखित कथन किसने कहा? शक्ति साध्य इसलिए है कि शक्ति प्राप्त होने पर राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति स्वतः हो जाती है। यह किसने कहा है भैया? तो यह कहा है मार्गेनथाउ ने। किसने कहा भैया? मार्गेनथाउ ने, याद रखेंगे। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा इसको एक बार और पढ़ लीजिए, क्यों? क्योंकि मार्गेनथाउ से इम्पोर्टेंट इसलिए प्रश्न आएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे। शक्ति साध्य है इसलिए कि शक्ति प्राप्त होने पर राष्ट्रीय हितों की प्राप्ति स्वतः हो जाती है, ये मार्गेनथाउ ने कहा था, ठीक है। प्रश्न नंबर पच्चीस आपका पूछा है दोस्तों, मार्गेनथाउ के यथार्थवादी सिद्धांत के विश्लेषण में निम्नलिखित बिंदु शामिल है। विदेश नीति के निर्धारक तत्व, शांति का प्रयास, राजनयिक या कूटनीति के नियम, ये तीनों शामिल है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। देखिए क्लास थोड़ा लंबा होगा, ठीक है, जिसको पढ़ने की आदत है वो पढ़ लेगा, जिसको नहीं आदत है उसको नींद आने लगेगा, ठीक है। तो दो बार में आप क्लास को पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए प्रश्न नंबर छब्बीस क्या है भैया? छब्बीस नंबर प्रश्न है आपका शस्त्र नियंत्रण के बारे में। अच्छा मैं इसमें थोड़ा चेंज करूंगा, मुझे एक दो सेकंड का समय बस दे दीजिए आप, ठीक है। चलिए इसमें दोस्तों आपका दिया है छब्बीस नंबर प्रश्न पूछा है आपका, शस्त्र नियंत्रण के बारे में निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए। इसका अर्थ सुरक्षा दुविधा निर्मित करने से है, क्या यह सही है या फिर गलत है? तो गलत है भैया, ठीक है। शस्त्र नियंत्रण के बारे में हमें कथनों पर विचार करना है, तो इसका अर्थ सुरक्षा दुविधा निर्मित करने से है, तो गलत हो जाएगा, ठीक है। सिद्धांत, यह रक्षात्मक कूटनीति है, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। यह शर्त सॉरी यह शस्त्र दृष्टिकोण के बगैर ही शांति की बात करता है, क्या यह करेक्ट है या नहीं? तो यह भी करेक्ट नहीं है, ठीक है। शस्त्र जो है दृष्टिकोण के बगैर ही शांति की बात करेगा, नहीं करेगा, ठीक है। यह पक्षों के बीच पारस्परिक सुरक्षा और अति स्थायित्व का लक्ष्य करता है, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। तो बी और डी आपका इसमें करेक्ट है, ठीक है। बी और डी करेक्ट है, देखेंगे भैया हमारा कौन सा सही है। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट है आपका, इसमें बी और डी हमारा करेक्ट है आपका, ठीक है। प्रश्न नंबर छब्बीस का ऑप्शन नंबर दो करेक्ट है। प्रश्न नंबर सत्ताईस आपका पूछा साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत मिलित है, ठीक है। यानी आपका बुक्स दिया है, किताब दिया है और आथर दिया है, यानी लेखक, किताब और लेखक दिया है और पूछ रहा है इनमें से कौन सा गलत है, तो हमको बताना भैया। The virtue of the earth, क्या यह फ्रेंज फैनन ने लिखा है? बताइए, फ्रेंज फैनन ने लिखा है। जल्दी जल्दी बताने का प्रयास करेंगे भैया, जल्दी जल्दी बताइए, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है।
बी वाला है आपका प्रश्न, सॉरी ऑप्शन नंबर बी आपका दिया है इसमें वर्ल्ड ऑर्डर को हेनरी किसिंजर ने लिखा है, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है भैया आपका। तीसरा आपका दिया है इम्पोलिज्म ऑफ कैपिटलिज्म, इसे समीर अमीन ने लिखा है, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। चलिए चौथा देखते हैं भैया क्या है आपका। चौथा दिया है आपका नियो कॉलोनिज्म, ठीक है, the last stage of imperialism, यानी इसे जूलिय नैरी ने लिखा है, बिल्कुल गलत है, ये नहीं लिखे हैं भैया। कौन लिखे हैं देखिए मैं बता देता हूँ आपको इसको किसने लिखा है। Neo colonialism the last stage of imperialism is a book by Kwame Nkrumah, ठीक है, किसने लिखा है भैया? क्वामे नूरखम ने। कब इसे पब्लिश, यह पुस्तक कब पब्लिश हुई थी भैया? Neo colonialism the last stage of imperialism, यह बुक कब पब्लिश हुई थी, यानी प्रकाशित कब हुई थी भैया? उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है, याद रखिएगा, पूछेगा। चलिए प्रश्न नंबर अट्ठाईस देखेंगे आपका क्या है। अट्ठाईस नंबर प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक राष्ट्रों का स्वीकृत परमाणु शक्ति बनने का कालानुक्रम क्रम है, यानी सबसे पहले इन देशों में किसके पास सबसे ज़्यादा परमाणु था, उसके बाद किसके पास सबसे ज़्यादा परमाणु था, तीसरे नंबर पे कौन है जिसके पास सबसे ज़्यादा परमाणु था, ठीक है, ये कब था, कब पूछा है प्रश्न। एक राष्ट्रों का स्वीकृत परमाणु शक्ति बनने का कालानुक्रम, सबसे पहले कौन बना, उसके बाद, उसके बाद, ठीक है, इस तरह से कालानुक्रम में हमें व्यवस्थित करना है। तो सबसे पहले आपका बना था अमेरिका, उसके बाद सोवियत संघ, ठीक है, उसके बाद ब्रिटेन, फ्रांस, उसके बाद चाइना है ससुरा, ठीक है, यानी अमेरिका, सोवियत संघ, ब्रिटेन, फ्रांस, उसके बाद China. Option number D correct है आपका। देखिए कालानुक्रम वाले प्रश्न आएंगे भैया, ठीक है, हंड्रेड परसेंट गारंटी है मेरी, और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से याद रखिएगा, ठीक है। चलिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आपके प्रश्न पूछे जाते हैं इस तरह के। प्रश्न नंबर उनतीस देखेंगे भैया क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अमेरिका की थामने की नीति, थामने की नीति जिसे बोलते हैं भैया पॉलिसी ऑफ कंटेनमेंट, क्या बोलते हैं, पॉलिसी ऑफ कंटेनमेंट को थामने की नीति बोलते हैं, ठीक है, इसमें से सही नहीं है, ठीक है। अमेरिका की थामने की नीति में से कौन सा संबंधित इसमें से नहीं है। चार ऑप्शन आपका दिया है, चार ऑप्शन में से आपको बताना है, ठीक है। तो नीति का लक्ष्य सोवियत प्रभाव को थामना था, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है। अमेरिका ने विदेशी सहायता का उपभोग थामने के साधन के रूप में किया, बिल्कुल करेक्ट है आपका। इस नीति का उद्देश्य केवल पूर्वी यूरोप में सोवियत प्रभाव को रोकना था, ये गलत है आपका, ठीक है। ये पॉलिसी ऑफ कंटेनमेंट से संबंधित नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा आपका, ठीक है। बाकी इसे भी याद रखेंगे दोस्तों। थामने के इस उद्देश्य की प्राप्ति हेतु कूटनीति तथा सैन्य हस्तक्षेप का भी उपयोग किया गया था, ठीक है, याद रखेंगे।
देखिए ये भी निगेटिव प्रश्न है, ठीक है, निगेटिव प्रश्न आपके ज़्यादा पूछे जाएंगे, इस बात को याद रखिएगा। प्रश्न नंबर तीस वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया, ध्यान रखेंगे, ठीक है। प्रश्न नंबर तीस का उत्तर कैसे देना है, देखिए सूची फर्स्ट दिया है संधि, सूची सेकंड में क्या दिया है वर्ष, यानी कौन सी संधि किस वर्ष में हुई थी ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए व्यापक शास्त्र परीक्षण प्रतिबंध संधि यानी सी टी बी टी का फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम में पूछता है, तो याद रखिएगा व्यापक शास्त्र परीक्षण या फिर शस्त्र है, ध्यान रखिए इस बात को, टाइपिंग में भी गलती हो गई है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। व्यापक शस्त्र परीक्षण प्रतिबंध संधि सी टी बी टी, इसकी संधि कब हुई थी भैया बताइए? इसकी संधि हुई थी उन्नीस सौ छियानवे में। कब हुई थी? उन्नीस सौ छियानवे में, ठीक है। अच्छा बी वाला क्या है? प्रक्षेपास्त्र रोधी मिसाइल ए एम बी, इसकी संधि कब हुई थी भैया? इसकी संधि हुई थी आपकी उन्नीस सौ बहत्तर में। कब हुई थी? उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है। आपका ए का आपका चौथा है, ठीक है, और बी का आपका तीसरा है, ठीक है। और सामरिक हथियार कटौती संधि स्टार्ट वन बताइए ये कब हुआ था भैया, इसकी संधि कब हुई थी? तो इसकी संधि आपकी हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे में। सामरिक आक्रामक हथियार कटौती संधि सोठ, इसकी इसकी संधि दो हज़ार दो में हुई थी, ठीक है। चलिए ऑप्शन नंबर सी का क्या होगा भैया? सी का आपका होगा तीसरा, सॉरी सी का आपका होगा दूसरा, ठीक है। और ऑप्शन नंबर डी का होगा पहला, ठीक है, डी का पहला होगा, यानी चौथा, तीसरा, दूसरा और पहला। देखेंगे हमारा कौन सा सही है। अच्छा इसे याद रखिएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। व्यापक शस्त्र परीक्षण प्रतिबंध संधि सी टी बी टी उन्नीस सौ छियानवे, प्रेक्ष प्रक्षेपास्त्र रोधी मिसाइल यानी ए बी एम संधि कब हुई थी भैया? उन्नीस सौ बहत्तर में। सामरिक हथियार कटौती संधि उन्नीस सौ इक्यानवे में, सामरिक आक्रामक हथियार कटौती संधि सोठ दो हज़ार दो में, ठीक है। चलिए हमारा ए का चौथा था, ए का चौथा आपका किसी में नहीं दिया है, तीसरे में दिया है, तो यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, क्योंकि ये पहले और दूसरे और चौथे ऑप्शन में कहीं भी ए का चौथा दिया ही नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हमारा तीन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ए का चौथा, बी का तीसरा, सी का दूसरा और डी का पहला, बिल्कुल करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर इकतीस देखेंगे क्या है। संरचनात्मक मार्क्सवाद के विचारक निम्नलिखित में से कौन है? लुइस अल्थ्यूजर है भैया। कौन है? लुइस अल्थ्यूजर। संरचनात्मक मार्क्सवाद के विचारक कौन है? लुइस अल्थ्यूजर। ये प्रश्न पूछेगा हंड्रेड परसेंट याद रखेंगे, ठीक है। थर्टी वन का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी टू देखेंगे, बत्तीस नंबर क्या है। मार्क्सवादी सिद्धांत नाम नामक लेख किसका है? तो कार्ल मार्क्स का है, ठीक है। मार्क्सवादी सिद्धांत नामक लेख किसका भैया? कार्ल मार्क्स का, ठीक है। थर्टी टू का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका।
प्रश्न नंबर तैंतीस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान देंगे, ठीक है। ब्रेग्जिट के संबंध में निम्नलिखित में से क्या सत्य नहीं है? ये भी निगेटिव प्रश्न आपका पूछा है, ठीक है। ब्रेग्जिट के संबंध में पूछ रहा है कौन सा सत्य नहीं है। देखिए आपके तीन ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होते हैं, चौथा ऑप्शन आपका गलत होता है, तो इसमें गलत ढूंढना बहुत कठिन होता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, नेगेटिव प्रश्न ज़्यादा पूछे जाएंगे आपके एग्जाम में। ब्रेग्जिट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है भैया, तो हमको पूरा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ब्रेग्जिट का तात्पर्य ब्रिटेन के यूरोपीय संघ छोड़ने से है, ये आपका करेक्ट है, ठीक है। यूरोपीय संघ के साथ सहयोग ने ब्रिटेन में बेरोजगारी के साथ भारी आर्थिक दबाव पैदा किया, ये भी आपका करेक्ट है, सत्य नहीं है, ठीक है। निगेटिव आपका पूछा है। ब्रेग्जिट का मुद्दा पीएम डेविड कैमरून के इस्तीफे का कारण बना, तो ये भी आपका करेक्ट है, ठीक है। अच्छा, डी वाला आपका इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। युवा मतदाताओं ने मुख्य रूप से ब्रेग्जिट के पक्ष में मतदान किया, ये आपका गलत है, ठीक है। ब्रेग्जिट के संबंध में ये कथन आपका गलत है, ऑप्शन नंबर डी वाला थर्टी थ्री का, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी फोर देखेंगे, चौंतीस नंबर क्या पूछा है, किस अंतर्राष्ट्रीय समझौते ने देशों के देशों को ग्रीन हाउस उत्सर्जन को कम करने के लिए पहली बार कानूनी रूप से बाध्यकारी लक्ष्यों का निर्धारण किया था? तो पहली बार कब किया भैया? तो क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ संतानवे, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय समझौते ने देश को ग्रीन हाउस जो गैस होते हैं, ठीक है, उसके उत्सर्जन को कम करने के लिए पहली बार कानूनी रूप से बाध्यकारी लक्ष्यों का जो निर्धारण था क्योटो प्रोटोकॉल 1997, ठीक है, उन्नीस सौ संतानवे क्योटो प्रोटोकॉल, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी फाइव क्या है, कानूनी दृष्टिकोण से निम्नलिखित में से किसे एक नरम कानून कहा जाता है? पर्यावरण अधिकार को, स्वास्थ्य के अधिकार को, विकास के अधिकार को या निजता के अधिकार को? किस अधिकार को नरम कानून कहा जाता है? तो जो विकास का अधिकार होता है इसे नरम कानून कहा जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका। चलिए अगला प्रश्न देखेंगे भैया, क्या है आपका छत्तीस नंबर प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या पूछा है, हमने ब्रिटिश मॉडल पर आधारित संसदीय लोकतंत्र को अपनाया है, किंतु हमारा मॉडल उस मॉडल से किस प्रकार भिन्न है? तो जहां तक विधि निर्माण का संबंध है, ब्रिटिश संसद सर्वोपरि अथवा संप्रभु है, बिल्कुल करेक्ट है आपका। किंतु भारत में संसद की विधि निर्माण की शक्ति परिसीमित है, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। दूसरा क्या है, भारत में संसद के किसी अधिनियम के संशोधन की संवैधानिकता से संबंधित मामले उच्चतम न्यायालय द्वारा संविधान पीठ को भेजे जाते हैं, क्या ऐसा नहीं है? बिल्कुल करेक्ट है भैया, ठीक है। ऑप्शन ये भी पहला और दूसरा दोनों आपका करेक्ट है, ठीक है।
नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर दीजिए, हमारा दोनों सही है तो सी वाला करेक्ट हो जाएगा, एक और दो दोनों हमारा करेक्ट हो जाएगा भैया, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर थर्टी सेवन देखेंगे क्या है, संघ सरकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एन गोपालस्वामी अयंगर समिति ने सुझाव दिया था कि किसी मंत्री और किसी सचिव को प्रशासनिक सुधार करने और उसे बढ़ावा देने के लिए पूर्णतः नामित किया जाना चाहिए। तो ये आपका गलत है, नहीं गलत है आपका, ठीक है। दूसरा क्या है आपका, प्रशासनिक सुधार आयोग 1966 उन्नीस सौ छाछठ की संस्तुति के आधार पर वर्ष 1970 में कार्मिक विभाग का गठन किया गया और इसे प्रधानमंत्री के प्रभाव सॉरी प्रभार के अधीन रखा गया था। ये करेक्ट है आपका, ठीक है। Option number B sorry option number दो वाला हमारा करेक्ट है, केवल दो करेक्ट है आपका, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, केवल दो। चलिए भैया प्रश्न नंबर थर्टी एट क्या है, अड़तीस नंबर, केंद्र सरकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यानी केंद्र सरकार के बारे में हमको विचार करना है, हमको तीन ऑप्शन दिया है, ढूंढना हमको क्या सही है और क्या गलत है। देखिए कथन पर विचार करने का मतलब यही होता है दोस्तों, कौन सा सही होता है, क्या गलत है, क्या सही है, ये हमें निर्णय करना होता है, ठीक है। जो हम बुक्स में पढ़ते हैं उसके आधार पर हमें निर्णय करना पड़ता है कि क्या सही है और क्या गलत है, ठीक है। बताइए, संसद को प्रस्तुत किए जाने वाले केंद्रीय बजट की तैयारी के लिए राजस्व विभाग जिम्मेदार होता है? नहीं होता है भैया, आपका गलत है ये, ठीक है। भारत की संसद से अधिकृत राशि के बिना भारत के समेकित कोष से कोई राशि नहीं निकाली जा सकती है, बिल्कुल करेक्ट है आपका, ठीक है, ये वाला आपका करेक्ट है। तीसरा क्या है, सार्वजनिक खाते से किए गए सभी संत वितरणों, ठीक है, संवितरणों को भारत की संसद से प्राधिकरण की आवश्यकता है, बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, ठीक है, ये आपका गलत है। यानी केवल हमारा दो ऑप्शन सही है, बाकी पहला और तीसरा गलत है, ठीक है। चलिए कहाँ है हमारा दो वाला सही है, दो वाला सी में सही है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, केवल दो सही है। अच्छा, ये जो मैंने अभी आपको पढ़ाया है दोस्तों, ठीक है, कि संसद को प्रस्तुत किए जाने वाले केंद्रीय बजट की तैयारी के लिए राजस्व विभाग जिम्मेदार है, ये गलत क्यों है? चलिए मैं आपको बता देता हूँ क्यों गलत है। देखिए नोट्स को ध्यान से पढ़िएगा भैया। बजट आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा तैयार किया जाता है, ठीक है। बजट किसके द्वारा? आर्थिक मामलों के विभाग द्वारा तैयार किया जाता है, ना कि राजस्व विभाग द्वारा, ठीक है। इसलिए ऑप्शन नंबर वन सही नहीं है, ठीक है। देखिए दूसरा क्या है, संसदीय कानून के अनुसार इस कोष से कोई धन विनियोजित, विनियोजित मतलब क्या होता है, जारी करना या आरहित, ठीक है, आहरित नहीं किया जा सकता है, ठीक, लिए इसलिए विकल्प दो हमारा सही है, ठीक है।
तीसरा क्यों गलत था? देखिए, सार्वजनिक खाता कार्यकारी कार्रवाई द्वारा संचालित होती है, यानी इस खाते से भुगतान संसदीय विनियोग के बिना किया जा सकता है, इसलिए विकल्प ती हमारा तीसरा हमारा गलत है, ठीक है। चलिए, अच्छा इसे याद रखिएगा दोस्तों, बहुत ही वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये नोट्स है, ध्यान दीजिएगा। भारत का संविधान केंद्र सरकार के लिए निम्नलिखित तीन प्रकार के कोष उपलब्ध कराता है। इन कोषों के बारे में पूछता है अनुच्छेद दो सौ में कौन सा कोष है, ठीक है, तो याद रखेंगे भारत का समेति समेकित कोष अनुच्छेद दो सौ में है। भारत की लोक निधि कोष अनुच्छेद दो सौ में है। भारत की आकस्मिकता निधि कोष किसमें है? अनुच्छेद दो सौ सिक्सटी सेवन, दो सौ सड़सठ में, ठीक है। ये तीन प्रकार के कोष हैं जो भारत का संविधान केंद्र सरकार के लिए उपलब्ध कराता है, ठीक है। प्रश्न नंबर उनतालीस है दोस्तों, थर्टी नाइन नंबर प्रश्न है, theory of palm and five finger की चीनी नीति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन था सही है, ठीक है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक सौ बीस परसेंट गारंटी है मेरी, ये प्रश्न आएगा जरूर, ठीक है। सिक्स सेमेस्टर में, BA 6th semester के एग्जाम में ये प्रश्न आएगा जरूर political science से, ठीक है। अच्छा, फाइव फिंगर का मतलब क्या होता है? फाइव फिंगर के अनुसार दोस्तों जो चीन है वो कहता है भूटान, नेपाल, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, लद्दाख, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, ये सब मेरा है, ठीक है। तो उसके अनुसार चीन के आधार पर चीन के जो नीति है theory of palm and five, इनके जो नीति है उसके अनुसार हमें बताना है इन चारों में से कौन सा कथन सही है, ठीक है। तो इसमें भूटान और नेपाल शामिल है, ठीक है, ये करेक्ट है आपका। इसमें अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम लद्दाख भी शामिल है, ये भी आपका करेक्ट है, ठीक है। इसमें मिजोरम और मणिपुर शामिल नहीं है और त्रिपुरा और नागालैंड भी शामिल नहीं है, ठीक है। चलिए, अच्छा इसे मैं एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। Theory of palm and five finger, इस पर लिखने के लिए आएगा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में, तो याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, ए और सी, सॉरी ए और बी हमारा सही था, ठीक है, ए और बी हमारा करेक्ट है आपका, ऑप्शन नंबर तीन में दिया है ए और बी। चलिए नोट्स को बहुत ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, बहुत ही मजा आने वाला है। देखिए, चीन की फाइव फिंगर पॉलिसी के मुताबिक तिब्बत चीन की हथेली है, ठीक है, जो तिब्बत है, ठीक है, वो चीन की हथेली है। नेपाल, सिक्किम, भूटान, लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश तिब्बत की पांच उंगलियां हैं इस पॉलिसी के तहत, ठीक है। उम्मीद है समझ में आ गया होगा। देखिए, चीन उन क्षेत्रों पर दावा करने की कोशिश कर रहा है जो उसके नहीं है, ठीक है। नेपाल, सिक्किम, भूटान, लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश, ये क्या कर रहा है नेपाल, चीन क्या कर रहा है, ये सब मेरे हैं लेकिन उसके नहीं है, चीन की पॉलिसी के तहत, ठीक है। अच्छा, आगे देखिए, चीन की फाइव फिंगर पॉलिसी को चीन के पूर्व नेता माओत्से तुंग का श्रेय दिया जाता है। जो चीन की फाइव जो पॉलिसी है, फाइव फिंगर की, इसका जो पॉलिसी है, इस पॉलिसी के पूर्व नेता है, मतलब इस पॉलिसी को किसने लाया था? माओत्से तुंग, ठीक है, इसका श्रेय माओत्से तुंग को दिया जाता है, ठीक है। माओत्से तुंग का मानना था दोस्तों कि जो मजबूत चीन के लिए इन क्षेत्रों को मुक्त कराना चीन की जिम्मेदारी है, ठीक है। माओत्से तुंग कहते थे कि जो नेपाल है, सिक्किम है, भूटान है, लद्दाख है, अरुणाचल प्रदेश है, इनकी चीन चीन की जिम्मेदारी है कि इस पर कब्जा करें, इसको अपने अंडर में ले लें, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है, उसकी पॉलिसी के अंदर ऐसा है और भारत के अकॉर्डिंग ऐसा नहीं है, ठीक है, इसलिए ये प्रश्न इम्पोर्टेंट हो जाता है। अच्छा, आगे देखिएगा दोस्तों, इसमें इस पॉलिसी के मुताबिक चीन का मकसद तिब्बत के बाद लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश पर कब्जा करना है, ठीक है। इसे हिमालयी क्षेत्र में चीन का एकाधिकार हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों हमेशा झड़प होता है घलवा गलवान घाटी में, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस बात को याद रखेंगे, परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न आएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर चालीस क्या है आपका? चालीस नंबर प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत निजता का अधिकार संरक्षित है? तो निजता का अधिकार हमको अनुच्छेद इक्कीस में मिलता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है आपका, ठीक है। अच्छा, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर कुछ मैं नोट्स पढ़ा रहा हूँ। देखिए, निजता का अधिकार अनुच्छेद 21 के तहत जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार के तहत और संविधान द्वारा गारंटीकृत स्वतंत्रता के अधिकार के एक भाग के रूप में आता है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने ये घोषणा की थी कि निजता का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैं कुछ आपको अनुच्छेद बता रहा हूँ और उसमें जो अधिकार दिए गए हैं उस पर भी बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए ये जो पॉलिटिकल का आपका क्वेश्चंस और आंसर आएंगे, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप, इसमें से ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर टाइपिंग करवाया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अनुच्छेद चौदह जो है कानून के समक्ष समता का अधिकार है, ठीक है, समानता का। अनुच्छेद सोलह क्या है, सार्वजनिक रोजगार के मामलों में अवसर की समानता है। अनुच्छेद उन्नीस क्या है, वाक स्वतंत्रता से संबंधित कुछ अधिकारों का संरक्षण है। अनुच्छेद इक्यावन ए फिफ्टी वन ए क्या है, मौलिक कर्तव्य है। अनुच्छेद छिहत्तर क्या है भैया, भारत का महान्यायवादी है, ठीक है। अनुच्छेद बत्तीस क्या है, निधियों सहित मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उपाय है, ठीक है, इन सभी को याद रखिएगा।
प्रश्न नंबर फोर्टी वन है, इसमें पूछा है दोस्तों इकतालीस नंबर क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। आपको ये कथन दिए हैं और इसमें कथन को विचार करना है, कथन पर क्या सही है और क्या गलत है, ठीक है। तो भारत में ऐसी कोई कानून नहीं है जो प्रत्याशियों को किसी एक लोकसभा चुनाव में तीन निर्वाचन क्षेत्र से लड़ने से रोकता है। क्या यह सही है या फिर गलत है? तो यह गलत है आपका, ठीक है। लेकिन इसको याद रखिएगा, उन्नीस सौ इक्यानवे के लोकसभा चुनाव में श्री देवी लाल ने तीन लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ा था, ये आपका करेक्ट है, ठीक है। अच्छा, तीसरा आपका क्या कथन है, वर्तमान नियमों के अनुसार यदि कोई प्रत्याशी किसी एक लोकसभा चुनाव में कई निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव लड़ता है तो उसकी पार्टी को उन निर्वाचन क्षेत्रों के उपचुनावों का खर्चा उठाना चाहिए जिन्हें उसने खाली किया है और बशर्ते वह सभी निर्वाचन क्षेत्र से विजयी हुआ हो। तो ये आपका करेक्ट नहीं है, करेक्ट आपका केवल दो हमारा सही है, ठीक है। देखेंगे भैया है कि नहीं, ये बिल्कुल करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी में दिया है, केवल दो हमारा करेक्ट है, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी टू है, बयालीस नंबर क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हमें कथन को पढ़ना है और बताना है क्या सही है और क्या गलत है, ठीक है। चलिए कथन को ध्यान से पढ़ेंगे दोस्तों। कथन पहला है आपका, शहर का अधिकार एक सम्मत मानव अधिकार है तथा इस संबंध में संयुक्त राष्ट्र हैबिटेट, यूएन हैबिटेट, ठीक है, ध्यान रखेंगे, प्रत्येक देश द्वारा की गई प्रतिबद्धताओं का, सॉरी, प्रति, प्रतिबद्धताओं को मॉनिटर करता है। क्या सही है? नहीं सही है, गलत है आपका, ठीक है। शहर का अधिकार, जो शहर का अधिकार है, शहर के प्रत्येक निवासी को शहर के सार्वजनिक स्थानों को वापस लेने यानी रिक्लेम एवं सार्वजनिक सहभागिता का अधिकार देता है, यह आपका करेक्ट है, ठीक है। अच्छा, तीसरा क्या है भैया, तीसरा आपका कथन है कि शहर का जो अधिकार है, शहर का अधिकार का आशय है कि राज्य शहर की अनधिकृत बस्तियों को किसी भी लोक सेवा अथवा सुविधा से वंचित नहीं कर सकता है। बिल्कुल आपका करेक्ट है। क्यों करेगा भैया? नहीं कर सकता, ठीक है। तो हमारा दो और तीन दोनों हमारा करेक्ट है, ठीक है। याद रखेंगे, ये प्रश्न आ सकता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जो मैं प्रश्न पढ़ा रहा हूँ हूबहू प्रश्न आते हैं एग्जाम में, ठीक है, याद रखेंगे। फिफ्थ सेमेस्टर में भी बहुत सारे प्रश्न आए थे आपके एग्जाम में, ठीक है। तो दो और तीन हमारा किसमें सही है? ऑप्शन नंबर चार में सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर चार में सही है, ऑप्शन नंबर चार करेक्ट है आपका। प्रश्न नंबर फोर्टी थ्री क्या है भैया? उदारीकरण के सकारात्मक प्रभाव हैं। उदारीकरण के सकारात्मक प्रभाव क्या है भैया बताइए। विदेशी निवेश, ये आपके करेक्ट है आपका। बढ़ता हुआ उत्पादन, क्या यह सही है या फिर गलत है? तो बिल्कुल सही है, ठीक है। बढ़ती हुई बेरोजगारी गलत है। प्रौद्योगिकी उन्नति ये भी सही है, ठीक है। सकारात्मक पूछा है, ठीक है, उदारीकरण का सकारात्मक प्रभाव पूछा है तो विदेशी निवेश, बढ़ा हुआ उत्पादन, प्रौद्योगिकी उन्नति, ये तीनों करेक्ट है आपके और सी वाला आपका करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो ए और बी और डी हमारा करेक्ट है। देखेंगे कौन है भैया, ऑप्शन नंबर ए में दिया है ए, बी और डी, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी फोर देखेंगे, चौवालीस नंबर क्या है, विश्वसनीय न्यूनतम निवारक, ठीक है, क्रेडिबल मिनिमम डिटरेंट की संकल्पना निम्न में से किस प्रकार के अस्त्रों से संबंध है। जो विश्वसनीयता न्यूनतम निवारक है भैया, इसकी जो संकल्पना है विश्वसनीय, ठीक है, विश्वसनीय न्यूनतम निवारक की जो संकल्पना है ये किस प्रकार की अस्त्र से संबंधित है, तो यह आपका नाभिकीय अस्त्र से संबंधित है, ठीक है। Very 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 most important है, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चोरी से पढ़ लीजिए इसे। चलिए पैंतालीस नंबर प्रश्न क्या है, नव उदारवाद निम्नलिखित को प्रोत्साहन देते हैं। जो नव उदारवादन है दोस्तों, नव उदारवाद है यह मुक्त व्यापार और मुक्त बाजार, इन दोनों को प्रोत्साहन देता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी सिक्स क्या है, नव उदारवाद का मुख्य स्रोत है, तो द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात स्थापित वित्तीय तथा कार्यात्मकवादी संस्थाएं समय पर खरी उतरी हैं, ये नव उदारवाद की मुख्य स्रोत है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है आपका। चलिए प्रश्न नंबर फोर्टी सेवन देखेंगे क्या है, फोर्टी सेवन नंबर प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान के अंतर्गत धन का केंद्रीकरण किसका उल्लंघन करता है। तो भारतीय संविधान के अंतर्गत जो धन का केंद्रीकरण है दोस्तों, यह आपका राज्य की नीति के निदेशक तत्वों को उल्लंघन करता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। चलिए अगला देखेंगे क्या है, अड़तालीस नंबर प्रश्न है भैया आपका, भारत में संपत्ति के अधिकार की क्या स्थिति है। तो भारत में संपत्ति का जो अधिकार की स्थिति है यह विधिक अधिकार है जो किसी भी व्यक्ति को प्राप्त होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है आपका। अच्छा, इसमें ध्यान रखिएगा इन सभी प्रश्नों को, इन सभी नोट्स को, इन सभी की पॉइंट्स को, ठीक है। संपत्ति का अधिकार भारत के संविधान के अनुच्छेद 300 ए द्वारा शासित होता है। अनुच्छेद 300 ए में कहा गया है कि कानून के अधिकार के अलावा किसी भी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा। चौवालीसवें संशोधन अधिनियम 1978 ने संविधान के भाग 12 के एक नए अध्याय 4 में अनुच्छेद 300 ए को सम्मिलित किया है, ठीक है। अच्छा, इसे याद रखिएगा, चौवालीसवें संशोधन के पारित होने के साथ संपत्ति के अधिकार को कानून द्वारा मान्यता दी गई थी, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर 49 क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी उदार लोकतंत्र में स्वतंत्रता की सर्वोच्चतम सुरक्षा को नियत करता है? तो यह आपका शक्तियों का पृथक्करण है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है आपका।
चलिए प्रश्न नंबर पचास क्या है भैया? उत्तर आधुनिकतावाद में शामिल है। उत्तर आधुनिकतावाद में क्या शामिल है भैया? तो संस्कृति का अध्ययन करना, ठीक है। उत्तर आधुनिकतावाद में क्या शामिल है? संस्कृति का अध्ययन करना। अच्छा, उत्तर आधुनिकतावाद के बारे में बता दीजिए सर। अच्छा देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, उत्तर आधुनिकतावाद, ठीक है, पोस्ट मॉडर्निज्म जिसे बोलते हैं, बीसवीं शताब्दी के दूसरे भाग में दर्शन शास्त्र, कला, वास्तुकला और आलोचना के क्षेत्र में फैला एक सांस्कृतिक आंदोलन था, ठीक है। अब समझ में आ गया। इस आंदोलन ने अपने से पहले प्रचलित आधुनिकतावाद को चुनौती दी और सांस्कृतिक वातावरण बदल डाला, ठीक है। आधुनिक जो उत्तर आधुनिकता के जनक कौन है भैया? Very very most important point है, इसे याद रखिएगा, ठीक है। उत्तर आधुनिकतावाद के जनक कौन है? ज्या फ्रांकोइस, ठीक है। चलिए, उम्मीद है साथियों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी, प्रश्न का लेवल कैसा है, ठीक है। इससे और कठिन प्रश्न और कराया जाए या फिर इससे प्रश्न का जो लेवल है और ऊपर किया जाए, ठीक है, या फिर और लो में पढ़ाया जाए, कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। मैं वेट करूंगा, आप किस विश्वविद्यालय से हैं उस विश्वविद्यालय का नाम जरूर कमेंट करिएगा, ठीक है। पेपर कोड का नाम भी अगर कमेंट कर देंगे तो और अच्छा रहेगा, ठीक है। पेपर आपका कैसा होगा, सब्जेक्टिव टाइप या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप, कमेंट जरूर करिएगा, मैं वेट करूंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।